एक समय की बात है, एक बहुत बड़े घने और विशाल जंगल में खरगोश, कछुआ और सभी छोटे बड़े जानवर रहा करते थे। खरगोश और कछुआ दोनों अच्छे दोस्त थे। खरगोश को अपनी तेज दौड़ पर अभिमान और घमंड था कि मेरे जितना तेज कछुआ नहीं दौड़ सकता है। वह अक्सर ही धीरे चलने वाले कछुए का मजाक उड़ाया और तंग किया करता था। एक दिन जब कछुए ने खरगोश को उसका मजाक उड़ाने से रोका तो खरगोश ने कछुए को कहा, यदि तुम मुझे दौड़ में हरा दो तो मैं अपनी हार स्वीकार कर लूँगा और तुम्हें कभी भी तंग नहीं करूँगा। कछुए ने उसकी चुनौती स्वीकार कर लिया। और खरगोश बोला, अरे कछुआ भाई, वह दूर पहाड़ के नज़दीक जो पहले पहुंचेगा वही जीतेगा। इस तरह से दौड़ के लिए समय और स्थान निश्चित कर लिया गया। अगले दिन सुबह हुई, निश्चित समय पर दौड़ शुरू होने वाली थी। जंगल के सभी जानवर दूर दूर से दौड़ देखने आए थे। निश्चित समय पर दोनों की दौड़ शुरू हुई। खरगोश बहुत तेज दौड़ा, कछुआ धीरे धीरे चलना शुरू किया। खरगोश बहुत आगे निकल गया। पीछे मुड़कर देखा तो कछुआ पीछे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। खरगोश थोड़ा थका हुआ महसूस कर रहा था। वह एक पेड़ की छाया के नीचे आराम करने के लिए रुका और बोला, मैं थोड़ा आराम करके दौड़ पूरी करूँगा। हवा ठंडी चल रही थी। खरगोश को नींद आ गई। धीरे धीरे चलता हुआ कछुआ कब उसके पास से गुजर गया उसे पता नहीं चला। शाम हो चुकी थी। जब उसकी नींद खुली वह फिर से दौड़ने लगा। उसे यकीन था कि कछुआ तो अभी पीछे ही होगा। जैसे ही खरगोश निश्चित स्थान पर पहुंचा तो उसने देखा कि कछुआ तो वहां पहले ही पहुंच चुका था। यह देखकर खरगोश बहुत शर्मिंदा हुआ। कहानी से सीख। बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जो लगातार मेहनत से काम करता है उसकी जीत पक्की होती है।